हेलो गाइस, कैसे हो आप लोग। तो अगर आप भी free fire max को ओपन करते हैं और वहां पर download failed retry का error आ रहा है, जैसे कि यहाँ पर देख सकते हो मैं अभी ओपन किया हूँ और ओके के ऊपर क्लिक करने में वापस से ही error आ जा रहा है। मतलब जितना बार क्लिक करोगे उतना बार ये error आते जा रहा है और गेम जो है हमारा स्टार्ट नहीं हो रहा। अभी आपको मैं इंटरनेट भी चेक करके दिखाता हूँ, मेरे फ़ोन का जो इंटरनेट है वो सही से काम कर रहा है, ये देखो, और इंटरनेट सही से चल रहा है। मैं कुछ डाउनलोड में भी लगा के दिखा देता हूँ, मतलब इंटरनेट एकदम सही चल रहा है, एक एम बी पी एस करीब स्पीड दे रहा है, चार सौ के बी पाँच सौ के बी। आप यहाँ पर स्पीड भी देख लीजिए ऊपर में, एकदम सही से इंटरनेट चल रहा है। लेकिन अगर यहीं पर मैं free fire max को ओपन करता हूँ तो यहाँ पर ओपन करते ही download failed retry का problem आ रहा है। तो अगर आपके साथ भी ऐसा हो रहा है, आपके में download failed retry का problem हो रहा है, तो इस वीडियो को लास्ट तक देखिए। इस वीडियो में आपको मैं तीन से चार ऐसे छोटे छोटे सिंपल ट्रिक बताऊंगा जो सभी फ़ोन में काम करेगा और ये problem फिक्स हो जाएगा। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए आ रहे हैं तो पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए और भी ऐसे अच्छे अच्छे इंफॉर्मेटिव वीडियोस पाने के लिए चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब। तो जो हमारा पहला नंबर का ट्रिक है उसको अप्लाई करने के लिए सबसे पहले आपको आना है अपने फ़ोन के होम स्क्रीन पे और यहाँ पर आपको free fire max को ऐसे करके लॉन्ग टैप करना है, लंबे समय तक छू के रखना है और उसके बाद ऐसा डॉट आएगा जिसमें ऐप इन्फॉर्मेशन भी लिखा हो सकता है। आपको इसके ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पर ऐप इन्फॉर्मेशन वाला पेज आ जाएगा। यहाँ पर आपको गेम को फोर स्टॉप करना है, ध्यान रहे फोर स्टॉप करना है। यहाँ पर देखो, तो अभी मैं फोर स्टॉप के ऊपर क्लिक करता हूँ, ये देखो मैं फोर स्टॉप कर दिया। और जैसे कि मान लो ऐप इन्फॉर्मेशन का पेज यहाँ पर आपको नहीं मिल रहा तो आप सेटिंग पे जाइए, यहाँ पर आपको ऐप्स वाले सेक्शन को ढूंढना है, ऐप्स वाले कैटेगरी में चले जाइए, फिर यहाँ पर मैनेज ऐप्स और उसके बाद यहाँ पर आप गेम को सेलेक्ट कीजिए। यहाँ से भी आप फोर स्टॉप कर सकते हैं। फोर स्टॉप करना है और उसके साथ साथ आपको अपने फ़ोन को रीस्टार्ट भी करना है। रीस्टार्ट मतलब बंद करके चालू। तो इसके लिए आपको पावर बटन को प्रेस करना है और उसके बाद यहाँ पर आपको रिबूट का ऑप्शन मिल जाएगा। ये रिबूट को ही रीस्टार्ट बोला जाता है। तो आपको ऐसे करके क्लिक करना है और उसके बाद आपको अपने फ़ोन को रीस्टार्ट करना है। तो चलो अभी मैंने सब कुछ कर लिया। अभी मैं सिंपली गेम को ओपन करके देखता हूँ कि ये problem फिक्स हुआ कि नहीं हुआ। तो अभी हमारा जो गेम है ये ओपन हो रहा है और कईयों का किसी ट्रिक से होगा तो कईयों का किसी ट्रिक से होगा। देखो इस वाले ट्रिक से ये फिक्स नहीं हुआ। तो अब जो हमारा अगला स्टेप है वो है आपको सिंपली एरोप्लेन मोड को ऑन ऑफ करना है। एरोप्लेन मोड यहाँ पर आप जो देख रहे हैं ना, ये ऊपर में है, ये देखो, ये फ्लाइट मोड बोलते हैं इसको। इसको चालू और बंद करना है। लेकिन होम स्क्रीन में आपको इसे बंद चालू नहीं करना है, आपको पहले गेम को ओपन करना है और यहाँ पर जो download failed retry का problem हो रहा है यहीं पर आपको इसे बंद चालू करना है। इसे चालू करोगे तो इंटरनेट कनेक्शन ऑफ हो जाएगा, फिर बंद करोगे फिर से आएगा, मतलब कनेक्ट रिकनेक्ट कनेक्ट रिकनेक्ट यही बार बार होगा। और इसके वजह से देखो नीचे में लोडिंग आ गया, मतलब लोड होने लगा गेम अब। तो ऐसे करने से ये problem फिक्स हो गया, लेकिन मेरे में ऐसे में भी नहीं हो रहा, आपके में हो जाएगा, आप चिंता मत कीजिए। आप बंद चालू ऐसे कीजिए, दो तीन बार करोगे, ओके में क्लिक करोगे, फिर ये problem फिक्स हो जाएगा। अब जो तीसरा नंबर का सेटिंग है उसको अप्लाई करने के लिए आपको अपने फ़ोन के सेटिंग पे आना है और यहाँ पर आपको सर्च में सर्च कर देना है डी एन एस।
जैसे डीएनएस सर्च करोगे लगभग सभी फ़ोन में ये सेटिंग मिल जाएगा प्राइवेट डीएनएस का। आपको इसमें जाना है और ये आपके फ़ोन में ऑफ होगा, उसको आपको ऑटो में सेलेक्ट करना है। तो मेरे में ऑटो नहीं लिखा है, वो ऑटोमेटिकली लिखा है, तो आप ऑटो या ऑटोमेटिकली में सेलेक्ट करो। और मेरे में तो बाय डिफ़ॉल्ट ये सेलेक्ट ही है, उसके बाद भी ये problem आ रहा है, तो आपको इसे सेलेक्ट करना है। फिर उसके बाद फिर से गेम को चालू करके देखना, इससे फिक्स हो जाएगा। अब जो हमारा फोर्थ नंबर का सेटिंग है वो है गेम को क्लियर डेटा करना। क्लियर डेटा करने से गेम का जो डेटा वगैरह रहता है वो डिलीट हो जाता है, मतलब गेम का जो एक्सपेंशन पैक रहेगा वो डिलीट हो जाएगा, एचयूडी जो है वो रीसेट हो जाता है, ठीक है। एचयूडी जो आप फायर बटन लेफ्ट राइट ये सब सजा के रखते हो ना, वो डिलीट हो जाता है। लेकिन आजकल सभी अपने आईडी में अपलोड करके रखते हैं, तो अपलोड करके रखे हो तो फिर से डाउनलोड कर सकते हो, उसमें कोई घबराने वाली बात नहीं है। लेकिन अपलोड नहीं की हो तो वो डिलीट हो जाएगा। और इसके अलावा आपका आईडी लॉगआउट हो जाएगा, आपको अपना मोबाइल नंबर और पासवर्ड डाल के उसे लॉगिन करना है, बस इतना ही होता है। तो चलो अब इससे मैं क्लियर डेटा कर रहा हूँ। ये हमारा लास्ट रामबाण तरीका है, इससे सब problem फिक्स हो जाता है, मतलब गेम एकदम न्यू हो जाता है। तो यहाँ पर क्लियर डेटा का ऑप्शन आ रहा है मेरे में, अगर यहाँ पर नहीं आएगा तो स्टोरेज में जाइए, यहाँ पर भी क्लियर डेटा मिल जाएगा। तो चलो अभी मैं क्लियर डेटा कर देता हूँ और ये मैंने क्लियर डेटा कर दिया। तो वापस से मैं गेम को ओपन करके देखता हूँ ये problem फिक्स हुआ कि नहीं हुआ। और ये हमारा लास्ट ट्रिक है जिसमें लगभग फिक्स हो जाना चाहिए। और यहाँ पर इंटरनेट तो सही से आ रहा है। अब यहाँ पर लोडिंग का दिखा रहा है, पहले यहाँ पर जो है, अब देखो ये अपडेट आ गया। क्लियर डेटा करोगे तो जो अपडेट था वो भी डिलीट हो जाता है, परमिशन वगैरह फिर से लेगा। तो अब देखो ये जो problem है ये फिक्स हो गया, Download failed retry का problem हट गया, इंटरनेट वगैरह मैंने कुछ भी छेड़छाड़ नहीं किया है और गेम जो है वो लोड हो रहा है दो परसेंट। और अभी यहाँ पर आप देख सकते हैं ये काफ़ी तेज़ी से लोड हो रहा है, सिक्सटी परसेंट कंप्लीट हो चुका है। इंटरनेट अगर स्लो रहेगा तो थोड़ा सा टाइम लग सकता है, ये परमिशन ले रहा है क्योंकि हमने इसे क्लियर डेटा किया था। तो अभी यहाँ पर देख सकते हो ये जो गेम है कम्प्लीटली लॉन्च हो गया और problem भी फिक्स हो गया। तो इस तरीके से आपको इन चारों सेटिंग को अप्लाई करके देखना है अपने फ़ोन में, ये problem डेफिनेटली सभी फ़ोन में फिक्स हो जाएगा। तो जिनका भी फिक्स होता है कमेंट करके जरूर बताइए, वीडियो को लाइक कीजिए और अगर हमारे चैनल पर नया रहे तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मैं मिलूंगा आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.